Hello students, today we're going to talk about the committees of board. Committees of board, that means board of directors. तो सबसे बड़ी कमेटी जो इससे पहले आप लोग पढ़ चुके हैं, that is आपने देखा सीएसआर कमेटी, सेक्शन 135 में कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कमेटी बनती है। नंबर दो ऑडिट कमेटी, क्योंकि आप लोगों ने ऑडिटर के ऊपर पढ़ा है तो उससे रिलेटेड डायरेक्टर्स की ही एक कमेटी बनती है जिसे हम कहते हैं ऑडिट कमेटी। तो कमेटीज ऑफ बोर्ड में सबसे जो क्रूशियल है that comes audit committee, जिसका सबसे बड़ा फंक्शन क्या बन जाता है, काम क्या बन जाता है, ऑडिटर अपॉइंट करना। बट प्रश्न, क्या ये कमेटी हर कंपनी में बनेगी? नहीं, ऐसा नहीं है। तो एक कॉलम है बेसिस का, सेक्शन, और किस कंपनी में ये कमेटी बनेगी, that is applicability, और इसी में रिवर्स है नॉन एप्लीकेबिलिटी, कहां कहां नहीं चाहिए ये भी बताया गया है, और इसको बनाएगा कौन, that is constitution bye. और सबसे बड़ी बात है कॉम्पोजिशन, कमेटी में कितने लोग होंगे। And there after board report बना करती है 134 में, उसके अंदर कुछ डिस्क्लोजर, एंड लास्ट अगर हम कहें इसके मेन कार्य क्या है, काम क्या है, that is functions. So guys, audit committee ये आता है सेक्शन 177 में, 177 चैप्टर नंबर 12 के अंदर of companies act. Audit committee किन कंपनियों को बनानी पड़ेगी? दो बातें हैं विशेष रूप से। पहली बात, लिस्टेड कंपनी, स्टॉक एक्सचेंज पे कोई भी सिक्योरिटीज जिसकी लिस्टेड हो। नंबर दो, अनलिस्टेड कंपनी। तो अनलिस्टेड के केस में ऐसा कोई जरूरी नहीं है आपको बनाना होगा, लेकिन हाँ बनाना होगा, कुछ कंडीशंस हैं। The point is if. और यहां पे एक खूबसूरत चीज और समझ लीजिए, वो ये है, अभी जो आप लिमिट्स पढ़ेंगे ये सेम लिमिट्स इंडिपेंडेंट डायरेक्टर आप 149 में पढ़ते हैं, सीएसआर 135 में भी उसका जिक्र आता है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का, तो बिल्कुल कॉपी पेस्ट इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स वाली लिमिट है। सो अनलिस्टेड पब्लिक, uh, कंपनी कह लीजिए, if right, unlisted public company if या तो आपकी पेड अप कैपिटल या फिर आपकी टर्नओवर, और यहाँ मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, आपने पूरा लिखना हो आपके ऊपर है, डीडीएल, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, इसका यहाँ मतलब है डिपॉजिट्स, डिबेंचर्स, लोन्स, मतलब जो भी आपने पैसा उठा रखा है किसी भी रूप में, डिपॉजिट, डिबेंचर या कुछ भी आप कहें। और यहाँ पे मॉनेटरी लिमिट्स है, अगर आपकी पेड अप कैपिटल कम से कम है 10 करोड़, टर्नओवर में लिमिट बढ़ के हो जाती है 100 करोड़, और डीडीएल में थोड़ा ध्यान दीजिएगा, साइन है मोर देन 50 करोड़ का, इक्वल का नहीं है, तो ये आपने ध्यान रखना है। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के लिए भी सेम ही लिमिट्स हैं कि उन्हीं कंपनी में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चाहिए अनलिस्टेड में जो ये लिमिट सेटिस्फाई करें। ऑब्वियसली ये सारी की सारी लिमिट्स आप लोग कब देखेंगे, as per your last ABS. What is ABS? Audited balance sheet. और ध्यान दीजिएगा ये सेम का सेम ही लिमिट्स हैं किन किन कंपनियों को चाहिए। ID stands for independent director. Non applicability clearly बता दिया गया है, इन इन कंपनियों में नहीं चाहिए, लेकिन ये नॉन एप्लीकेबिलिटी भी यहीं से है, मतलब इसी के लिए अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी में वैसे तो हमने ऊपर लिमिट लिखी कि ये तीन में से कोई भी लिमिट लगे तो ऑडिट कमेटी चाहिए, अब हम कह रहे हैं नहीं चाहिए। इफ अगर आप क्या हैं जॉइंट वेंचर में काम कर रहे हैं, जेवी, वोस, वोस का मतलब होली ओन्ड सब्सिडरी, मतलब किसी कंपनी ने 100% आपके शेयर्स ले रखे हैं, राइट, तो आपको ये सेक्शन नहीं लगेगा ऑडिट कमेटी। एंड नंबर तीन, अगर आप हैं डॉर्मेंट कंपनी, डॉर्मेंट कंपनी जो आप पढ़ के आते हैं सेक्शन 455 में जो कोई काम नहीं कर रही, तो आपको ऑडिट कमेटी की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब है वॉस है ज्वाइंट वेंचर, आपकी दूसरी कंपनी के ऊपर सेक्शन लग जाएगा, आपको बेनिफिट मिल गया। तो ये कमेटी बनाएगा कौन? ऑब्वियसली बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बनाएगा, तो इसके अंदर होंगे भी कौन? नेचुरल डायरेक्टर होंगे। तो ये मेन ध्यान दीजिए, मिनिमम आपको चाहिए वो है तीन डायरेक्टर, मिनिमम तीन डायरेक्टर चाहिए, और उसमें से आपने ध्यान रखना है with independent director having what majority. तो independent director having majority, majority का मतलब इंडिपेंडेंट डायरेक्टर 50% से ज्यादा होने चाहिए, तो कम से कम तीन, तो that means तीन में से दो कौन होने चाहिए? इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने चाहिए। और टेक्निकल अगर मैं एक चीज बताऊं तो सेक्शन 8 कंपनी एनपीओ में इसकी जरूरत नहीं होती। अब एक चीज आपके ऊपर कंडीशन है, एक रिस्ट्रेंट है, माना तीन होंगे, इसमें से मेजॉरिटी जो होंगे, मेजॉरिटी इंक्लूडिंग चेयरपर्सन, तो चेयरपर्सन किसका? कंपनी का नहीं, यहां बताया गया है chairperson of AC, that is audit committee का। जो भी आपने तीन डायरेक्टर लिए चेयरपर्सन बनाया, ये लोग कौन होने चाहिए? ये जो मेजॉरिटी है ये वो लोग होने चाहिए जो कॉमर्स बैकग्राउंड के हों, मतलब एबिलिटी, एबिलिटी का मतलब यही हो गया कि उनको नॉलेज होनी चाहिए किस चीज की, ability to read and understand आप पढ़ सकें, समझ सकें क्या F S stands for financial statements. Simply आप कॉमर्स बैकग्राउंड के होने चाहिए। तो विशेष बात है, इस कमेटी के अंदर तीन डायरेक्टर होंगे, मेजॉरिटी इंडिपेंडेंट की होगी और मेजॉरिटी ही कॉमर्स बैकग्राउंड के होने चाहिए, including chairperson. CP stands for here chairperson. Then disclosure देना है आपने, कहाँ देना है? बोर्ड रिपोर्ट में देना है। किस चीज का? कि जो ऑडिट कमेटी आपने बना दी है, अंडर सेक्शन कौन से में आता है बोर्ड रिपोर्ट? 134 के अंदर, राइट। और बोर्ड रिपोर्ट में क्योंकि ये सारे डिस्क्लोजर दिए जाएँगे, और दरअसल एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा, ऑडिट कमेटी किसके अंडर रहती है? वो हमेशा डायरेक्टर्स के बोर्ड के नीचे सारी कमेटियां होती हैं, क्योंकि बोर्ड के अंदर सारे डायरेक्टर आ गए, ऑडिट कमेटी में कुछ डायरेक्टर, क्योंकि लॉ की रिक्वायरमेंट कितनी थी, कम से कम तीन लोग हों। अब फंक्शंस क्या है, ऑडिट कमेटी कैसे काम करेगी? ऑब्वियसली इनका काम वही करना है जो इनको राइटिंग में रिटर्न टर्म ऑफ रेफरेंस दी है। तो जो राइटिंग में किसने बताया है, by board written terms of reference जो बोर्ड ने दी है, आपने वो काम करना है। और ये क्या-क्या काम हो सकते हैं, तो एक छोटी सी कोड की के साथ मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ, और मेरी तरफ से कोड की है राम से, राम से ईवीएम, ईवीएम बोले तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, इस तरह से कोड की बना दी है ताकि आपको बात को समझ सकें। तो देखिए ऑडिट कमेटी नाम से पता चल रहा है ऑडिटर से रिलेटेड है, तो उसका मेन फंक्शन क्या होगा? मेन फंक्शन हमारा पहला पॉइंट are से ही आ रहा है। इन्हें क्या करना है, रिकमेंड करना है। ऑडिट कमेटी को क्या रिकमेंड करना है? ऑब्वियसली ऑडिटर जो कंपनी क्या कर रही है, वो अपॉइंटमेंट और ऑडिटर की अपॉइंटमेंट बच्चों आप पढ़ के आते हैं 139 में, और उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस अपॉइंटमेंट की, एंड then auditor की रेमुनरेशन जो आप पढ़ के आते हैं 142 में, उसके बारे में आपको रिकमेंड करना। तो ये है सबसे बड़ा काम ऑडिट कमेटी का। ए से आपको अप्रूव करने हैं RPT. RPT stands for related party transactions. Related party जो कंपनी के रिश्तेदार हैं, 188 में रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस आता है, वो आपको अप्रूव करनी है। और इसका आप ओमनी बस अप्रूवल भी कर सकते हैं। ओमनी बस का मतलब है one time approval for a year, मतलब स्ट्रेट वे एक एक ट्रांजैक्शन को भी आपने अप्रूव करना है, लेकिन आप साल के अंदर वन टाइम अप्रूवल भी आप दे सकते हैं। Then M से ऑडिटर से रिलेटेड ही है, आपने मॉनिटर करना है किसको, ऑडिटर को। ऑडिटर की क्या भाई, उसकी परफॉर्मेंस, उसकी इंडिपेंडेंस, उसकी इफेक्टिवनेस। तो ऑडिटर की परफॉर्मेंस, इंडिपेंडेंस, इफेक्टिवनेस, ये सब आपने मॉनिटर करनी है। एस से आपने स्क्रूटनी, जिसका मतलब है चेक करना है किसको, L I G. L I G stands for loan investment guarantees, जो आती हैं सेक्शन 186 में।
इंटर कॉर्पोरेट कह सकते हैं, कंपनी ने किसी और को लोन वगैरह दिया है तो आपने उसकी स्क्रूटनी करनी है। Then ई से आपने एग्जामिनेशन चेक करना है किस चीज़ को, ऑब्वियसली फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को एंड रिपोर्ट्स देयर ऑन। 134 में आप पढ़ के आते हैं, हर फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ audit report and board report वगैरह सारी लगाई जाती है, वो आपने एग्जामिन करनी है। Then ई से आता है आपने इवालुएट करना है, देखना है सही है या नहीं। इवालुएशन किस चीज़ की, of internal financial control system, जो 134 में ही आप पढ़ते हैं डायरेक्टर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट के अंदर, रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम वगैरह। There after आपने क्या करना है, ऑडिट कमेटी का काम वैल्यूएशन करनी है किस चीज़ की, चाहे कोई एसेट्स हो या अंडरटेकिंग हो एटसेट्रा, ये आपका काम है। एंड लास्ट से में आपको मॉनिटरिंग करनी है किस चीज़ की, एंड यूज ऑफ फंड्स, जो आपने कंपनी ने फंड्स क्या किए हैं, पब्लिक से आपने रेज किए हैं, तो जिस काम के लिए वो फंड्स उठाए गए थे क्या उस काम में इस्तेमाल हुए या नहीं। तो मेन ये है 177 कहाँ चाहिए audit committee, listed public company में, अनलिस्टेड में कब, अगर तीन लिमिट्स लगे, 10 करोड़ की पीयूसी, 100 करोड़ का आपका क्या है टर्नओवर, एंड डीडीएल ध्यान रखना है, deposit debenture loan more than 50 crore की लिमिट, लेकिन नहीं चाहिए अनलिस्टेड को। अगर आप जेवी हैं, आप वोस हैं, आप डॉर्मेंट हैं, बोर्ड आपको बनाएगा, कम से कम तीन डायरेक्टर होंगे, जिसमें से इंडिपेंडेंट डायरेक्टर 50% से ज़्यादा मेजॉरिटी होनी चाहिए, और मेजॉरिटी ही ऑडिट कमेटी के जो लोग हैं इंक्लूडिंग चेयरपर्सन वो कॉमर्स बैकग्राउंड के कह लीजिए, ताकि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट अंडरस्टैंड वगैरह कर सकें। बोर्ड रिपोर्ट में इसका डिस्क्लोजर दिया जाएगा। फंक्शंस क्या है, राम से ईवीएम, आर से आपने ऑडिटर की अपॉइंटमेंट रेमुनरेशन वगैरह रिकमेंड करनी है, ए से आप आरपीटी अप्रूव कर सकते हैं, उसमें एक पॉइंट और भी आ जाता है, omnibus approval, one time approval साल में। एम से आपने ऑडिटर को मॉनिटर भी करना है। Then आपने एल आई जी की स्क्रूटनी करनी है, ई से आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एग्जामिन करनी है, ईवीएम आपने इवैल्यूएट करना है, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम वैल्यूएशन करनी है एसेट्स की, एम से मॉनिटरिंग करनी है। एक चीज़ हम यहाँ हल्का सा और ऐड करके आपको बता दें, राइट्स हैं, राइट्स हैं किस चीज़ के ऑडिटर के, वो ये हैं कि ऑडिटर जो है टू अटेंड, वो अटेंड कर सकता है। क्या अटेंड कर सकता है? ऑडिट कमेटी की मीटिंग्स अटेंड करने का उसका हक है। क्यों है? क्योंकि आप ऑडिटर से रिलेटेड बात करें, आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को चेक कर रहे हैं, तो ऑडिटर को एक हक मिलना चाहिए ताकि कोई प्रश्न हो आप उससे पूछ सकें। और 139 में ही ऑडिटर के आप अपॉइंटमेंट पढ़ के आते हो तो वो अपॉइंटमेंट कौन करता है? ऑडिट कमेटी ही रिकमेंड करती है। तो इसलिए 139 का 177 के साथ क्या है, हारमोनियस कंस्ट्रक्शन है। तो ये सेक्शन इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जस्ट लॉ के लिए नहीं, ऑडिटिंग सब्जेक्ट के लिए भी आपके लिए। और यहाँ राइट में इसका क्या है, एक अटेंड करेगा, दूसरा है and to be heard. Heard का मतलब है वो कोई चीज़ पे बोल सकता है।
ठीक है। बट इंपॉर्टेंट बात याद रखें वो ये है नो वोटिंग राइट, उसको कोई वोटिंग राइट का इसके अंदर हक नहीं होता। वैसे मैंने लिखा है कि ये राइट ऑडिटर का है, ऑडिटर के साथ साथ एक चीज़ और आ जाती है, K M P stands for key managerial personnel. Then आप ऑडिटर की एग्जैक्टली सॉरी ऑडिट कमेटी की अगर पावर्स की हम बात कर लें तो ऑडिट कमेटी की काफ़ी पावर्स भी अलग से आ जाती हैं। वैसे फंक्शंस भी क्या हैं, they are nothing but part of the powers, but फिर भी आप अलग से लिखना चाहें तो एक छोटी सी हम कोड की के साथ हम बना, बता सकते हैं। सी I D prove नाम से एक छोटी सी कोड की मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। सी से आपकी पावर्स ये हैं कि ऑडिटर से आप उसके कमेंट्स मांग सकते हैं कि कुछ भी चीज़ें आपने पूछनी है उससे बताना पड़ेगा। आप इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, किसको इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, वही जो ऊपर आपने पढ़ा, जो आपके फंक्शंस हैं, यही राम से ईवीएम जो आप पढ़ के आए ऊपर, इसी को आप इन्वेस्टिगेट कर सकते हो। और इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड ही यहाँ पॉइंट निकल के आता है पी से, आप प्रोफेशनल एडवाइस भी ले सकते हैं फॉर इन्वेस्टिगेशन किसी की अगर ज़रूरत हो तो प्रोफेशनल एडवाइस भी बाहर वाले से आप मांग सकते हैं। Then ओ से यही इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड पॉइंट आता है, ऑब्टेन फुल इंफॉर्मेशन। तो इन्वेस्टिगेशन के यहाँ तीन पॉइंट है, लेकिन कोड की पे मेरे थोड़े डिफरेंट डिफरेंट जा रहे हैं, यूँ कह लीजिए। Then D से आप कोई भी जो इशू है वो डिस्कस कर सकते हैं किसी के साथ भी अगर आप करना चाहें। आर से आप रिव्यू कर सकते हैं क्या, ऑब्वियसली फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आप दोबारा से चेक कर सकते हैं। एंड we से एक विजिल मैकेनिज्म, जिसका मतलब है निगाह लगा के रखना, आप एक विजिल मैकेनिज्म जो है उसको भी आप मॉनिटर कर सकते हैं। तो ये है आपकी पावर्स। तो ये है ऑडिट कमेटी फटाफट जो मैंने आपको करवा दिया। Thank you. तो बेटा जी ऑडिट कमेटी के बाद हम इसी पेज पे नेक्स्ट बिल्कुल यही बेसिस के कॉलम के साथ में इसी सेक्शन का अगला हिस्सा ले रहे हैं, जिसे हम कहते हैं vigil mechanism establishment. Vigil mechanism आपको एस्टेब्लिश करना होगा। विजिल से साफ पता चल रहा है, हाँ जी, निगाह रखनी है, चेक करना है। सेक्शन फिर से मैं बता दूं वही 177 है। और विजिल मैकेनिज्म कहाँ बनाना पड़ेगा? नंबर वन, अगर आप हैं लिस्टेड पब्लिक कंपनी जैसे ऑडिट कमेटी में था, सेम वही पॉइंट, या फिर आप हैं कंपनी हैविंग पब्लिक डिपॉजिट्स, और ध्यान दीजिए कंपनी हैविंग पब्लिक डिपॉजिट्स, और पब्लिक से डिपॉजिट्स लेने की पावर सिर्फ पब्लिक कंपनी के पास होती है। That is very important to be taken into account जब आप डिपॉजिट्स का चैप्टर पढ़ते हैं, चैप्टर नंबर पाँच, सेवेंटी थ्री से सेवेंटी सिक्स ए सेक्शन, तो सेवेंटी सिक्स में ही है, पब्लिक कंपनी ही पब्लिक से डिपॉजिट ले सकती है। So we are talking about public company.
तीसरा, वो कंपनी जिसकी मोर देन 50 करोड़ की क्या है, बोरिंग्स हैं, बिल्कुल जैसे ऑडिट कमेटी में हमने वर्ड डीडीएल लिखा था, वहाँ पे मोर देन 50 करोड़ था, तो सेम यहाँ पे मोर देन 50 करोड़ की बोरिंग्स हैं, कहाँ से हैं, बैंक से हैं या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से। तो ये तीन लिमिट यहाँ आती हैं। Then अगला पॉइंट, जैसे हमने नॉन एप्लीकेबिलिटी बनाया था वो यहाँ एप्लीकेबल नहीं होगा। और नेक्स्ट जो है कॉम्पोजिशन वाला जो हमारा पॉइंट था, तो सिंपल है, विजिल मैकेनिज्म को ऑडिट कमेटी ही क्या करेगी, मॉनिटर करेगी। और यही हमने ऑडिट कमेटी के फंक्शंस में जो पढ़ा था, राम से ईवीएम, और एम वाला पॉइंट एंड में क्या था, मॉनिटरिंग विजिल मैकेनिज्म। तो अगर नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये डिस्क्लो क्या कहते हैं अपना कॉम्पोजिशन में कुछ नहीं, disclosure in board report, obviously आप सेम टिक कर रहा हूँ, टिक का मतलब है बोर्ड रिपोर्ट में आपने डिस्क्लोजर देना होता है। एंड एंड साथ में मैं बता दूँ आपको, अपनी वेबसाइट पे भी अगर कंपनी की हो तो आ, उसमें भी आपने विजुअल मैकेनिज्म का डिस्क्लोजर देना होता है। Going to the functions part, तो फंक्शंस पार्ट में मैं कोड की बना के दे रहा हूँ आपको। जैसे इधर थी राम से ईवीएम, तो इधर है पा, पा मीन्स फादर, तो पा आ गए, ये देखिए मदर आ गई और फिर से फादर भी आ गए। तो थोड़ी कोड की इस तरह से है, तो पी से है। क्यों बनाई है हमने विजुअल मैकेनिज्म, तो उसका पर्पस है कि जो कंपनी में चाहे एम्प्लॉयज़ हैं, एम्प्लॉयज़ को शॉर्ट में लिख रहा हूं, चाहे डायरेक्टर हैं, वो रिपोर्ट करें जो भी जेन्युइन क्या है कंसर्न्स हैं। तो बेसिकली विजुअल मैकेनिज्म का काम ही है कुछ गलत हो रहा हो तो एम्प्लॉयज़ वगैरह ये रिपोर्ट कर सकें। तो इसलिए हमने ए से पॉइंट रखा, एडिक्वेट क्या बनाने पड़ेंगे, सेफगार्ड्स, एडिक्वेट सेफगार्ड्स। अब सेफगार्ड किसके लिए? एडिक्वेट सेफगार्ड का मतलब है कि ऑब्वियसली जो आदमी कंपनी में कुछ गलत हो रहा वो रिपोर्ट करेगा तो लोग उसके खिलाफ हो जाएंगे, तो इसलिए ऐसे आदमी को कुछ एडिक्वेट सेफगार्ड्स मिलने चाहिए ताकि उसका विक्टिमाइजेशन ना हो सके। Then M से पॉइंट हमारा आता है, और ये सेफगार्ड एक चीज़ और भी बता दें हम किस तरह से प्रोवाइड करते हैं कि हम विक्टिमाइजेशन ना हो सके तो हम इनको एक राइट देते हैं कि ये कभी भी एक्सेस ये जा सकते हैं अगर इन्हें कोई परेशान करे, किसके पास जा सकते हैं, अगर ऑडिट कमेटी है तो उसके चेयर पर्सन के पास, और अगर ऑडिट कमेटी नहीं है तो डायरेक्टर ऑथराइज्ड बाय बोर्ड कि उसके पास ये रिपोर्ट करेंगे भाई इस तरह से मुझे कोई परेशान कर रहा है। एम से आता है वही पॉइंट जो हमने ऑडिट कमेटी में पढ़ा, मॉनिटरिंग विजिल मैकेनिज्म, और ये विजिल मैकेनिज्म को मॉनिटर कौन करेगा, सेम यही आंसर, ऑडिट कमेटी है तो चेयरपर्सन, नहीं है तो director authorised by board. And then F से है फ्रिवोलस कंप्लेंट, इसका मतलब है कोई लोग जो शैतान होते हैं, शरारती होते हैं, तो जानबूझ के आपके खिलाफ फेक कंप्लेंट कर रहे हैं, मतलब हमने ये विजिल मैकेनिज्म बनाया था, कुछ गलत हो रहा हो आप रिपोर्ट करो, लेकिन कोई जानबूझ के कर रहा है, अपनी कोई खुंदक निकालने की कोशिश कर रहा है, तो अगर फ्रिवोलस कंप्लेंट है तो ऑब्वियसली ऐसे आदमी के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। और एक्शन लेने का भी आंसर क्या है, सेम वही ये वाला जो हमने ऊपर लिखा ऑडिट कमेटी वाला है तो उसका चेयरपर्सन वरना director authorised by board, they will take the action. So vigil mechanism में हमने पढ़ा सेक्शन सेम वही है 177, लिस्टेड पब्लिक कंपनी या पब्लिक से डिपॉजिट्स या बोरिंग्स 50 करोड़ से ज़्यादा है। मेन पॉइंट यही निकल गया था जो फंक्शंस में है, पर्पस है कंपनी के अंदर एम्प्लॉयज रिपोर्ट करें कुछ गलत हो रहा हो, उनका विक्टिमाइजेशन ना हो तो सेफगार्ड के लिए या इसको मॉनिटर करने के लिए या फ्रिवोलस कंप्लेंट के लिए कॉमन आंसर इन तीनों पॉइंट के अंदर ये निकल के आता है। ऑडिट कमेटी है तो उसका चेयरपर्सन वरना director authorise by board. Thereafter हम इसी पेज पे आगे मूव कर रहे हैं और नेक्स्ट कमेटी ले रहे हैं NRC, जिसका पूरा नाम आप जानते ही हैं, नॉमिनेशन एंड रेमुनरेशन कमेटी। तो दो चीजें आगे, नॉमिनेट करना एंड रेमुनरेशन देना, और यहाँ पे सेक्शन चेंज होके 178 हो जाता है बेटा। और एप्लीकेबिलिटी में आंसर क्या है, सेम एज ऑडिट कमेटी, जैसे हम पढ़ के आए कि लिस्टेड पब्लिक कंपनी या अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी या तो पीयूसी 10 करोड़, टर्नओवर 100 करोड़ एंड डीडीएल मोर देन 50 करोड़, तो सेम वही आंसर है। और नॉन एप्लीकेबिलिटी का भी answer same as audit committee वाला है, जैसे हमने पढ़ा, क्या पढ़ा कि भाई आप जेवी हैं, डॉर्मेंट हैं या फिर वोस हैं, राइट। तो नो, और साथ में एक चीज़ और आ जाती है, सेक्शन 8 कंपनी के ऊपर भी उसको NRC की ज़रूरत नहीं होती। देन आ गया कॉन्स्टिट्यूशन कौन करेगा, ऑब्वियसली कॉन्स्टिट्यूशन वाला अगर आप पॉइंट देखें तो हर जगह ही ये बाय बीओडी ही है, तो सेम वही पॉइंट चल रहे हैं। अब आती है बात कॉम्पोजिशन की। ऑडिट कमेटी में 3 थे, तो यहाँ देखिए यहाँ पे भी मिनिमम क्या है, 3 ही हैं, 3 डायरेक्टर हैं। वहाँ 3 में से आधे से ज़्यादा कौन थे, इंडिपेंडेंट। लेकिन यहाँ क्या बताया गया है, सारे के सारे all to be non ED. Non ED का मतलब नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, जिसका मतलब है वो एमडी डब्ल्यूटीडी वगैरह नहीं है, पूरा दिन काम नहीं करते हों। साथ में ये कहा गया हाफ, कम से कम आधे, मोर देन हाफ नहीं, हाफ। हाफ क्या होने चाहिए, टू बी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। तो यहाँ कंपैरेटिव डिफरेंस, इसलिए जब हम रिवीजन कर रहे हैं सारा इकट्ठा ले रहे हैं, तो ऑडिट कमेटी भी इसलिए साथ में पढ़ा। ऑडिट कमेटी में ध्यान दीजिए मोर देन 50% है, यहाँ आधे हमने बताए हैं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने चाहिए। देन वहाँ पे एक कंडीशन ऑडिट कमेटी में आपने क्या देखी थी कि जितने भी मेंबर्स हैं उनमें से आधे से ज़्यादा इंक्लूडिंग चेयरपर्सन कॉमर्स बैकग्राउंड के होने चाहिए। तो यहाँ पे क्या है, कहता है चेयरपर्सन ऑफ कंपनी, जो कंपनी का चेयरपर्सन है वो जो चेयरपर्सन है हो सकता है वो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हो या नॉन एग्जीक्यूटिव हो। हमने यहाँ कहा सारे के सारे कौन आएँगे, नॉन एग्जीक्यूटिव आएँगे। लेकिन अगर चेयरपर्सन है कंपनी का तो वो चाहे एग्जीक्यूटिव हो, वो चाहे नॉन एग्जीक्यूटिव हो, तो वो चेयरपर्सन क्या हो सकता है, मे बी अपॉइंटेड, तो वो NRC में आ सकता है, may be appointed as NRC member. तो चेयरपर्सन को हमने एक बेनिफिट दे दिया, भाई चाहे आप एग्जीक्यूटिव हैं हम आपको मेंबर बना देंगे, बट लेकिन एक हम आपके ऊपर रोक लगा रहे हैं, कांट चेयर इट, मतलब जो कंपनी का चेयरपर्सन है वो यहाँ मेंबर तो बन सकता है लेकिन वो NRC का चेयरपर्सन नहीं बन सकता। तो इंटरेस्टिंग चीजें ऑडिट कमेटी के साथ लेके चलिए, तीन ही हैं लेकिन सारे के सारे ईडी, ये वहाँ नहीं था, आधे आईडी वहाँ मोर देन पचास परसेंट था, और वहाँ क्या था, चेयरपर्सन एंड आधे से ज्यादा कॉमर्स बैकग्राउंड वाले हों। यहाँ चेयरपर्सन कंपनी का चाहे ईडी है वो बन सकता है मेंबर, लेकिन वो NRC का चेयरपर्सन नहीं बन सकता। अगला पॉइंट सेम वही है, वो आपने डिस्क्लोजर देना है, आपने वो 134 वाला और प्लस वेबसाइट पे सेम वही पॉइंट उसी की सीध में आप ये लिख लीजिएगा सेम, क्योंकि बिल्कुल मैंने बेसिस वाले जो पॉइंट लिखे हैं बिल्कुल उसी की सीध में मैं लिखे जा रहा हूँ। गोइंग टू द पर्पस, तो यहाँ के लिए मैं एक कोड की बना रहा हूँ, आइडिया। आइडिया तो क्योंकि कमेटी का नाम ही क्या था, NRC, नॉमिनेट एंड रेमुनरेशन देना। तो आई से है क्या करें आप, आइडेंटिफाई करें, वो लोग आइडेंटिफाई करें जो आइडेंटिफाई पर्सन्स जो क्या हो, केपेबल हो कि जो कंपनी में आइडेंटिफाई पर्सन्स, वो लोग जो केपेबल हैं कि कंपनी में क्या बन सकते हैं, डायरेक्टर, प्लस वो कहाँ आ सकते हैं, सीनियर मैनेजमेंट में, टॉप मैनेजमेंट में क्या वो आ सकते हैं नहीं, ऐसे लोगों को आप आइडेंटिफाई करें और उनको अपॉइंट करने के लिए ऑब्वियसली एक डिटरमिन करना पड़ेगा, डी से आपको एक क्राइटेरिया तय करना पड़ेगा कि भाई कितने की इन लोगों की क्वालिफिकेशन वगैरह होनी चाहिए, पॉजिटिव क्वालिटीज होनी चाहिए, this and that, then independency, वो तो एक क्राइटेरिया आप डिटरमिन करें। देन आ गया ई से पॉइंट हमारा आ जाता है कि आप इवैल्यूएट करें, इवैल्यूएट परफॉर्मेंस। तो क्योंकि आपने नॉमिनेट करने हैं लेकिन आपका साथ में काम है, परफॉर्मेंस इवैल्यूएट करें इन डायरेक्टर्स की। तो यहाँ अच्छी चीज़ है किस चीज़ की एंड बाय हुम, तो ऑब्वियसली ऑफ what directors कहें, बोर्ड कहें, कमेटीज में भी कौन है डायरेक्टर्स, तो सारे के सारे डायरेक्टर्स, उनकी परफॉर्मेंस आप इवैल्यूएट करें। एंड नंबर दो, इवैल्यूएट कौन करेगा, कहता नेचुरल है NRC करेगी, और NRC लेकिन हर कंपनी में ज़रूरी नहीं क्योंकि हमने एप्लीकेबिलिटी की बात करी है, तो इसलिए बोर्ड भी हो सकता है और या कोई इंडिपेंडेंट एजेंसी, कोई बाहर वाले से आप इवैल्यूएट करवा सकते हैं।
Then ए से पॉइंट आता है कि आपने अपॉइंटमेंट कहें, रिमूवल कहें, और इसमें सबसे बड़ा पॉइंट आता है रेमुनरेशन वाला, क्योंकि रेमुनरेशन का भी पॉइंट पेंडिंग था। तो अपॉइंटमेंट रेमुनरेशन से रिलेटेड आप क्या बना रहे हैं, एक पॉलिसी बनाइए, राइट। तो ये हैं आपके फंक्शंस। आइडिया आइडेंटिफाई करें लोग, डी से डिटरमिन करें क्राइटेरिया, ई से उनकी परफॉर्मेंस इवैल्यूएट करें, एंड ए से आपका आ गया अपॉइंटमेंट और रेमुनरेशन की एक पॉलिसी बनाएँ। Going to the remuneration part, जहाँ तक रेमुनरेशन का सवाल है, रेमुनरेशन देने के लिए आप कुछ फैक्टर्स जरूर क्या करें, कंसिडर करें। और इन फैक्टर्स के ऊपर मैं एक अलग से कोड की बना रहा हूँ, आरबीसी। आरबीसी जिसे आप 175 में रेजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन कहते हैं शॉर्ट में। तो आर से ये है फैक्टर्स में आप क्या देखें कि रेमुनरेशन जो हो वो एक रीजनेबल होनी चाहिए। रीजनेबल क्यों होनी चाहिए? तभी आप लोगों को क्या कर सकेंगे, अट्रैक्ट कर सकेंगे, उन्हें रिटेन या मोटिवेट कर सकें। Then B से आप क्या इस्टेब्लिश करें, एक बेंचमार्क, एक स्टैंडर्ड इस्टेब्लिश करें कि भाई हम आपसे इतनी परफॉर्मेंस चाहते हैं और इतनी परफॉर्मेंस के बदले हम आपको इतना रेमुनरेशन देंगे। तो एक स्टैंडर्ड फिक्स कर दिया। सी से पॉइंट है कॉम्पोजिशन। तो देखिए कोई भी रेमुनरेशन दे रहे हैं तो इंसेंटिव के दो हिस्से होने चाहिए, एक फिक्स्ड हिस्सा और एक वेरिएबल, कि जितना अच्छा परफॉर्म करेंगे आपको उतने पैसे मिलेंगे। तो यहीं पे एक चीज़ हम ये कह रहे हैं कि ऑब्वियसली NRC में डायरेक्टर तो अकेला डायरेक्टर वगैरह के लिए नहीं है। अगर हम पूरा आगे बढ़ते हैं, सीनियर मैनेजमेंट की बात हुई है, केएमपी वगैरह, इन सब की बात हुई है। तो एक सीनियर मैनेजमेंट जब वर्ड आया है तो सीनियर मैनेजमेंट का यहाँ मतलब जरूर आपको पता होना चाहिए। तो सीनियर मैनेजमेंट का मतलब है कि आप लोग कंपनी के कोर मैनेजमेंट टीम में हैं, core means top management team में है, और <clears throat> आ, लेकिन इसका मतलब नहीं कि आप डायरेक्टर वगैरह हैं, एक्सक्लूडिंग बोर्ड, बोर्ड की यहाँ बात नहीं हो रही है। यूँ कह लीजिए वन लेवल बिलो बोर्ड, तो बोर्ड से एक लेवल आप नीचे हैं, और यूँ भी कह सकते हैं इंक्लूडिंग फंक्शनल हेड्स। तो फंक्शन वाइज जैसे आप कहें फैक्ट्री, ऑफिस, डिपार्टमेंट, तो ये सारे के सारे सीनियर मैनेजमेंट में आ जाते हैं। तो अकेला डायरेक्टर ही नहीं, केएमपी की भी बात है, सीनियर मैनेजमेंट एक लेवल नीचे, उनकी अपॉइंटमेंट की, उनकी रेमुनरेशन की NRC काम करेगी। Then इसी सेक्शन 178 में एक और कमेटी आ जाती है जिसे हम कहते हैं एसआरसी। आप पूरा लिखना चाहें लिख लीजिए, that is stakeholder relationship committee, stakeholder. और जो सेक्शन है वो सेम ही रहता है 178। और ये कमेटी कहाँ चाहिए? ये उन कंपनीज में चाहिए जहाँ मोर देन 1000 क्या है सिक्योरिटी होल्डर्स। देखिए शेयर होल्डर वर्ड नहीं है, 1000 से ज़्यादा सिक्योरिटी होल्डर्स में। तो इसमें क्या आ गया, शेयर होल्डर भी आ गए भाई, शेयर होल्डर भी आ गए, इसमें डिबेंचर होल्डर भी आ गए, एंड ध्यान दीजिए डिपॉजिटर, मतलब कोई भी सिक्योरिटी हो वो लोग 1000 से ज़्यादा हों। और कब हों, ड्यूरिंग फाइनेंशियल ईयर, पिछले साल के एंड में नहीं देखना, एट एनी पॉइंट साल के अंदर किसी भी समय ये लोग एक हज़ार से ज़्यादा हो, आपको एसआरसी कमेटी बनानी पड़ेगी। ये कमेटी नहीं बनानी, नॉन एप्लीकेबिलिटी का पॉइंट आता है सेक्शन आठ कंपनी में। Then बनाएगा कौन, वही सेम आंसर बाय बोर्ड बनाएगा। Then आ गया जी कॉम्पोजिशन। कॉम्पोजिशन में क्या है, इसमें एक चेयरपर्सन होगा, चेयरपर्सन जो होगा वो नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाइए, प्लस आपने एसआरसी में जितने मेंबर्स लेके आने हैं वो आपके ऊपर है, बोर्ड टू डिसाइड। तो एग्जैक्टली कितने होंगे, जैसे आपने एसी में NRC में देखा तीन तीन लोग होंगे, यहाँ ऐसा नहीं है। अब इसका पर्पस क्या है, अगर हम नेचुरल है पर्पस को देखें, नाम से पता चल रहा है स्टेक होल्डर रिलेशनशिप कमेटी, तो ऑब्वियसली आपने इन स्टेक होल्डर के क्या मीट करने हैं, grievances. So there is nothing, you have to meet the grievances. अच्छा, एक जो कॉमन पॉइंट यहाँ मैं बता दूं, चाहे आप NRC हैं चाहे आप एसआरसी हैं, इन दोनों का जो चेयरपर्सन है, चेयरपर्सन ऑफ बोथ, इनकी एक ड्यूटी होती है और ड्यूटी है इन्हें अटेंड करना पड़ेगा जनरल मीटिंग। तो जनरल मीटिंग इन्हें खुद अटेंड करनी पड़ती है या किसी और मेंबर को ऑथराइज करना पड़ता है कि वो जनरल मीटिंग में, क्योंकि जनरल मीटिंग में कौन होंगे, मेंबर्स होंगे, तो उनके जो ग्रीवेंसेस हैं वो सब मीट किए जा सकें, वो इनको देखना पड़ेगा। अब एक लास्ट पॉइंट अगर हम ऐड करें, ये दोनों सेक्शंस के लिए हैं, ये पेनल्टी के ऊपर आ जाता है और ये दोनों सेक्शन के लिए, चाहे 177 है चाहे 178 है, मतलब चाहे विजिल मैकेनिज्म है, ऑडिट है, NRC है या एसआरसी है, सबके लिए सेम है। तो यहाँ पेनल्टी लगती है कंपनी के ऊपर मिनिमम एक लाख, मैक्सिमम पाँच लाख। शॉर्ट में लिख रहा हूँ, एक से पाँच, मिनिमम एक लाख, मैक्सिमम पाँच लाख। एंड जो कंपनी के ओआईडी हैं, ऑफिसर इन डिफॉल्ट, उनके ऊपर जो फाइन है वो है मिनिमम पच्चीस हजार, मैक्सिमम एक लाख। और साथ में इनको क्या हो सकती है, जेल हो सकती है, और जेल ज़्यादा से ज़्यादा हो सकती है एक साल की, या फिर दोनों चीज़ें भी हो सकती हैं, फाइन भी एंड पेनल्टी भी। तो बच्चों इसके साथ मेरी तरफ से ये रिवीजन ये कमेटीज के ऊपर यहाँ समाप्त होती है, जहां आंसर मैंने एक पेज के अंदर सारा का सारा कुछ बेसिस बना के आपके सामने लिख के पेश किए हैं। होप सो आपको इससे यूटिलिटी मिलेगी। Thank you.